Hello student, welcome back to Humanities Adda247. This is Anita Sharma, your history mentor. Student, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारी history का chapter 6, जिसका नाम है भक्ति सूफी ट्रेडिशन। ठीक है, और इसमें हम दो टॉपिक को कवर करने वाले हैं भक्ति सूफी ट्रेडिशन में। एक तो फर्स्ट टॉपिक हमारा mosaic of religion beliefs and practice, और सेकंड हमारा अर्ली ट्रेडिशन ऑफ भक्ति। ये चैप्टर बच्चों को जितना मुश्किल लगता है ना, क्यों मुश्किल लगता है? क्योंकि इसमें जो लैंग्वेज दी हुई है एनसीईआरटी में, कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो कि बच्चों की समझ से बहुत परे होते हैं, मतलब उनको समझने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है। लेकिन मुझे लगता है कि ये चैप्टर आपको जितना डिफिकल्ट लगता है, समझने, समझने में आपको प्रॉब्लम हो रही है, कि एक बार आप इस चैप्टर को समझ लेंगे, बहुत ही ईजी तरीके से मैं समझाने की कोशिश करूंगी। जरा ध्यान से सुनिएगा, देखिएगा, समझिएगा, ताकि आप अपने हर कंसेप्ट पर, हर टॉपिक पर बहुत अच्छी पकड़ बना सकें। क्लियर? क्योंकि आपकी अंडरस्टैंडिंग के बेस पर ही आपके क्वेश्चंस पुट किए जाएंगे। आपको पता ही है ना, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आपकी अंडरस्टैंडिंग पर ही क्वेश्चन जो है वो 50% आने वाले हैं। ठीक है, तो अभी क्या करना है आपको, ये जो टॉपिक है बहुत अच्छे से समझना है। तो इस टॉपिक में सबसे पहले हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि किस तरह से भक्ति सूफी मूवमेंट चला। ठीक है, जैसे भक्ति मूवमेंट कब कहां से चला, ठीक है, कौन कौन से संत आए जिन्होंने भक्ति को जो है वो दूर दूर तक फैला दिया। ठीक है, बात करें किसकी, इस्लाम धर्म में भी, तो इस्लाम धर्म को भी धीरे धीरे प्रोपोगेट किया जा रहा है। तो लोगों का जो डिवोटीज होते हैं, भक्त होते हैं, और उनका जो एक, एक डिवोशन है अपने गॉड के प्रति, वो किस तरह से आगे बढ़ता है, है ना। तो स्टार्टिंग तो हो चुकी थी पहले थिंकर बिलीव्स ऑन बिल्डिंग से, किस तरह से उन्होंने लोगों को एक अच्छा, एक सच्चा और एक धर्म का रास्ता दिखाया, जिस पर चलकर, चलकर लोग जो है वो अपने इस संसारिक को भी और मतलब जो है अपने मोक्ष की प्राप्ति करेंगे। इन, इन सभी चीजों को लेकर के ये जो भक्ति चल रही है अपने गॉड के प्रति, तो वो किस तरह से आगे बढ़ती है और कौन-कौन से संत आते हैं जिन्होंने अपने, अपने फॉलोअर्स को लेकर किस तरह से वो आगे बढ़ते हैं और इस भक्ति आंदोलन का एक तरीके से आगाज करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंट्रोडक्शन की। तो देखो, इंट्रोडक्शन पार्ट में हम क्या करने वाले हैं कि इतने लेंथी पीरियड को हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, यानी कि 8 से लेकर के एटीन सेंचुरी भक्ति मूवमेंट। ठीक है, तो ये भक्ति मूवमेंट चलता है, right, Islam and the Sufi movement. ये क्या कर रहे थे, मतलब हमारी इंडियन history में जो हमारी मेडिवल इंडिया की history है उसमें बहुत ही एक अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। भक्ति नहीं होती तो भगवान की, भगवान के प्रति हम अपना डिवोशन कैसे शो करते हैं, है ना। तो ये भक्ति करने का जरिया वो लोग हमें दिखाएंगे जिसके रास्ते पर चलकर हम भगवान को कह सकते हैं ना कि पा सकते हैं। ठीक है, अब वो भक्ति कैसे कैसे होगी, सारी चीजें हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो यहाँ पर दो वर्ड आते हैं, अलवराज और नैनार्स। ठीक है, Alvars and the Nayanars were considered as the founder, founder of Bhakti movement in the South India. ये जो स्टार्टिंग हुई थी ना, जो भक्ति मूवमेंट की स्टार्टिंग हुई थी, ये कहां से हुई थी? ये हुई थी सदर्न इंडिया से। ठीक है, और सदर्न इंडिया से भी कहां से? तमिलनाडु से। ठीक है, कहां से? तमिलनाडु से। तो तमिलनाडु में दो ब्रांचेस होती हैं, कौन कौन सी? एक अलवराज और एक नैनार्स। याद करो जो हमने चैप्टर 4 में थिंकर्स, बिलीव्स और बिल्डिंग्स का जो हमने लास्ट चैप्टर पढ़ा था, कौन सा?
न्यू रिलीजियस वाला, ठीक है। तो अब नए नए रिलीजन्स बनने लगे थे, यानी कि शैविज्म और वैष्णविज्म में लोग जो है अपने आप को आगे बढ़ा रहे थे। तो कुछ लोग डिवोटी, कुछ डिवोटीज थे जो लॉर्ड शिवा को वो कर रहे थे, भक्ति कर रहे थे उनकी, कुछ, कुछ डिवोटीज थे लॉर्ड विष्णु को जो है वो वर्शिप कर रहे थे। तो उनमें शैविज्म और वैष्णविज्म दो पार्ट में बढ़ जाता है। तो सेम यही जो चीज है यहाँ पर देखी गई, गई है कि अलवराज और नैनाज were considered as the founder of the Bhakti movement in the South India. तो अब हम यहाँ पर देखेंगे कि अलवराज कौन होते हैं। अलवराज होते हैं लॉर्ड लॉर्ड विष्णु के डिवोटीज, ठीक है। भगवान शिव, भगवान विष्णु की पूजा करने वाले या भगवान विष्णु को मानने वाले लोग क्या कहलाते हैं, अलवराज कहलाते हैं, ठीक है। और while the Nayanars were followed the Shaivism, और जो नयनार होते हैं वो भगवान शिव के डिवोटीज होते हैं, भगवान शिव को जो वर्शिप करते हैं, उनको मानते हैं, उनको नयनार्स कहते हैं। फिर से सुनो, अलवराज किसके डिवोटीज हैं, लॉर्ड विष्णु के, ठीक है। दूसरा जो शैविज्म है यानी कि जो हमारे नयनार्स हैं, ठीक है, वो कौन है, वो लॉर्ड शिवा को मानते हैं, लॉर्ड शिव को मानते हैं, भगवान शिव जी को मानते हैं। तो both Alvars and Nayanar strongly criticise the social and religious malpractice and the prevalent of the society. ये दोनों ही क्या करेंगे, जो सोसाइटी में जो कास्ट सिस्टम को लेकर एक दूसरे के साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था, भेदभाव किया जाता था कि विमेन को और शूद्रों को, जो भी गरीब होते थे उनको टेम्पल में एंट्री ही नहीं दी जाती थी। क्यों नहीं दी जाती है, तो वो भी इंसान ना, तो ये इस तरह के ना क्वेश्चन करेंगे उनसे सोसाइटी में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कि both the Alvars and Nayanar strongly criticise the social and religious malpractice prevalent the society. तो ये सोसाइटी को एक एक क्वेश्चन करने के बाद एक सोसाइटी को नया रास्ता दिखाएंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है। और जब इनका आंदोलन चलेगा तो इसमें वही लोग इनके साथ चलेंगे जिनको ये प्रॉब्लम हो रही थी कि किसी को जब टेम्पल पे नहीं जाने दिया जा रहा है, किसी को वेद पुराण पढ़ने की इजाजत नहीं है, किसी को संस्कृत पढ़ने लिखने की अलाउंस नहीं थी, तो ये वही लोग उनके साथ आएंगे और इस भक्ति मूवमेंट को आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं। तो ये जो हमारा टॉपिक है फर्स्ट, कौन सा, अब mosaic of religious beliefs and practice. सबसे पहले देखिए ये क्या होता है, ये मोज़ेक क्या होता है बच्चे, ठीक है। ये मोज़ेक क्या होता है, मोज़ेक होता है कि आ, जैसे आपने टेम्पल में देखा होगा ना, टेम्पल की दीवारों पर ना इस तरीके से जैसे टाइल्स होती है ना, वो टाइल्स को एक दूसरे में ना आ, जोड़ जोड़ दिया जाता है, ठीक है। अब जोड़ने के बाद इसमें क्या होता है कि भगवान की ना एक फिगर बन जाती है, एक मूर्ति बन जाती है, है ना। चार टाइल्स को जोड़ने के बाद या दस टाइल को जोड़ने के बाद एक अच्छी सी भगवान की मूर्ति शो होने लगती है, है ना। तो इसको क्या कहते हैं, इसको मोज़ेक बोलते हैं ऑफ the religion beliefs. लेकिन यहां पर हम क्या करने वाले हैं, यहां पर हम देखने वाले हैं इस चैप्टर के जो है इसका मीनिंग क्या होता है कि अलग अलग तरह के गॉड और गॉडेसेस होते हैं, ठीक है। बहुत तरह के गॉड गॉडेसेस होंगे जहां पर लोग अपने आप को अपने आप मतलब एक डिवोशन जो अपने गॉड के प्रति देंगे, गॉड को मानते हैं या गॉडेस को मानते हैं, तो किस तरह से अपनी भक्ति भावना अपने भगवान भगवान के प्रति दिखाते हैं। तो a wide range of the god and goddess were found in the sculpture. तो ये बहुत तरह के जो देवी देवता होते हैं तो ये स्कल्पचर्स के रूप में यानी कि मूर्तियों के रूप में ये वर्शिप किए जाएंगे, ठीक है। अब भक्ति भी बहुत तरह की होती है, आगे चलकर बताऊंगी कितनी तरह की भक्ति होती है। कोई मेडिटेट करके करता है, कोई मूर्ति पूजा नहीं करता है, तो कोई मूर्ति पूजा करता है, कोई मेडिटेशन के थ्रू करता है, तो कोई मूर्ति पूजा ये दिया बाती और अगरबत्ती करके ये सब करते हैं, ठीक है। कहने का मतलब अलग अलग तरह से भक्ति होती है। तो यहां पर हम देख रहे हैं कि wide range of the god and goddess were found in the sculpture as well as in the text, ठीक है। तो टेक्स्ट के अंदर भी हमें इन गॉड और गॉडेस के बारे में पता चलता है, बहुत सारे स्कल्पचर्स को बना करके लोग इनको वर्शिप करते हैं। Puranic text were composed and the compiled simple Sanskrit language which could be accessible to the women and Shudras. अब जो पहले के जो वेद पुराण थे जिसमें बहुत टिपिकल लैंग्वेज, अ, संस्कृत में मेंशन की, की गई थी, जो भी टेक्स्ट होते थे, अब वो धीरे धीरे संस्कृत का इजी वर्जन ला करके और ये जो पुराण है वो लिखने लगे, ठीक है। तो पुराणिक जो टेक्स्ट होते हैं were compose and compile the simple Sanskrit. अब वो जो टिपिकल संस्कृत थी उसको थोड़ी सी इजी लैंग्वेज में करने लगे। अब धीरे धीरे चेंज तो आ ही रहा था ना, क्योंकि ये चेंज थिंकर, थिंकर्स लेकर आ चुके थे। तो उन्होंने जैसे क्वेश्चन किया सोसाइटी पर कि ऐसा क्यों होता है, तो वो क्यों का जवाब धीरे धीरे मिलने लगा और चेंज आने लगा सोसाइटी में। अब ये जो शूद्रास थे, ये जो फी-, अ, फीमेल जो होती थी, विमेन जो होती थी, जिनको टेम्पल में एंट्री नहीं दी जाती थी, जिनको वेद पुराणों को पढ़ने की अलाउंस नहीं थी, अब ये धीरे धीरे वो, अ, लोगों का माइंड चेंज होता रहेगा और इस तरीके से वो, अ, वेद पुराणों को भी पढ़ने लगेगी। तो संस्कृत विच कुड बी, जो कि हर, अ, जो है वो संस्कृत जो, अ, सिंपल लैंग्वेज में हर कोई पढ़ सकता था, स्पेशली विमेन और शूद्रास के लिए, who were generally deprive the Vedic learning, जिनको कि बाहर रखा गया था वैदिक लर्निंग करने से, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, the integration of the cult. ये क्या है हमारा integration of the cult. Historian have to try the understand the understand these development suggested that these were the least the two process at work. देखो कल्ट्स क्या होते हैं, मूर्तियां होती हैं, है ना, स्कल्पचर्स क्या होते हैं, मूर्तियां होती है। अब लोग ना अपने अपने भगवानों की मूर्तियां बना करके उसको वर्शिप करेंगे और अपनी भक्ति भावना दिखाएंगे, ठीक है। तो one was process the dis, uh, disseminating the Brahmanical idea. This was the exemplified by the composition, compilation and the preservation of the Puranic text in the simple Sanskrit words, ठीक है। अब देखो यहाँ पर बताया गया है कि जिन चीजों से लोगों को दूर रखा गया था, शूद्रास को और फीमेल्स को, अ, विमेन्स को दूर रखा गया था, अब वो चीजें धीरे धीरे चेंज होने लगी, ठीक है। अब जो ब्राह्मणों की एक मोनोपोली सोसाइटी पर चल रही थी वो धीरे धीरे खत्म होने लगी। तो अब इस भक्ति आंदोलन में ज्यादा से ज्यादा जो फॉलोअर्स बनेंगे वो खास करके विमेन्स बनेंगी, खास करके शूद्रास बनेंगे, जिनको वो प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, जिनको वो प्रॉब्लम हो रही थी, ठीक है। तो this means, uh, they were means to be accessible the women and Shudras who were excluded the Vedic learning, ठीक है।
डिफरेंस, अब देखो इसका क्या मतलब है, यहाँ पर इस, इस, अ, फोटो को दिखाने का क्या मतलब है, इसका मतलब ये है, ये आपको पता ही है जगन्नाथपुरी में जो टेम्पल बनाया है जगन्नाथ जी का, ठीक है, वहां पर, अ, श्री कृष्ण जी, बलराम और सुभद्रा की तीन मूर्तियां हैं ना, तो ये लकड़ी की हैं, वुडन है, ठीक है। तो जब इसको सबसे पहले जिसने बनाया वो एक बाय कास्ट एक शूद्र था, है ना। तो माना जाता है, ऐसा कहा जाता है, एक मिथ है ये कि, अ, उस शूद्र को भगवान ने दर्शन दिए, ठीक है, और कहा कि तुम मेरी मूर्तियां बनाओ और मूर्तियां बना करके यहाँ पर एक मंदिर स्थापित करो, म-, यहाँ पर एक मंदिर बनाओ, वहां पर हमारी मूर्तियां रखो। क्योंकि ये एक शूद्र ने बनाई थी इसलिए, अ, क्योंकि ब्राह्मण तो कहते थे कि शूद्र बहुत ही मतलब नीची कास्ट के होते हैं, तो शूद्रों को बिल्कुल टेम्पल में तो अलाउ ही नहीं थी, और टेम्पल की तो बात छोड़ो, उनकी परछाई तक वो अपने पर नहीं पड़ने देना चाहते थे। अब देखो इतना बड़ा मंदिर है और एक शूद्र ने ही ये मूर्तियां बनाई है। जब उस मूर्तियों को वहां पर स्टैब्लिश किया गया, स्थापित किया गया, तो लोग दूर दूर से उनको वर्शिप करने के लिए आते हैं। तो कहीं ना कहीं ये रूल ब्रेक हुआ ना, है ना। तो यहाँ पर वही चीजें इसमें बताई गई है। क्लियर। माना जाता है कि जब इसको बनाया गया था तब से लेकर आज तक इसको, ठीक है, अ, इसकी मरम्मत होती है, लेकिन ये जो वुड है वो कभी भी कहते हैं ना, वुड में जो दीमक लग जाती है वो, अ, नहीं लगी है आज तक भी इसमें, लेकिन इसको टाइम टू टाइम इसको रिपेयर की जरूरत पड़ती है तो वो करते हैं, है ना। तो अब करते हैं डिफरेंस इन द कॉन्फ्लिक्ट। अब ये डिफरेंस क्या होता है कि अंतर होता है, कॉन्फ्लिक्ट होता है कि दोनों मतलब झगड़े वगैरह वाद विवाद होते हैं, राइट। तो the form of the worship of the associated with the goddess were classified as the tantric. अब देखो, ठीक है, टेम्पल्स वगैरह में लोगों को एंट्री नहीं थी, पहले की बात कर रहे हैं, लोगों को एंट्री नहीं थी, तो वो लोग क्या करेंगे, जैसे काली माता की है, ठीक है, काली माता को कोई वर्शिप कर रहा है, ठीक है, अब वो काली माता के जो डिवोटी होंगे, राइट, जो भक्त होंगे, उनको तांत्रिक की संज्ञा दे दी गई, उनको तांत्रिक का नाम दे दिया गया, ठीक है। अब उनको सिद्धियां प्राप्त होती है, क्योंकि देखो टेम्पल में तो विमेन की और शूद्रों की एंट्री नहीं थी, ठीक है, टेम्पल में तो विमेन और शूद्रों की एंट्री नहीं थी, विमेन एंड शूद्रों की एंट्री नहीं थी। अब ये लोग क्या करेंगे, जाएंगे तो सही ना कहीं ना कहीं वर्शिप करने के लिए, किसी गॉड या गॉडेस को मानने के लिए, क्योंकि भक्ति उनके अंदर भी है, वो भी तो अपनी भक्ति एक तरह से भगवान को, अ, समर्पित करना चाहते हैं ना अपने आप को, तो वो भक्ति कहाँ से करेंगे, कैसे जाएंगे, कौन से टेम्पल में जाएंगे। तो ये इस तरह के जो काली माता का मंदिर होता है ये उसमें जाएंगे, क्योंकि इनके लिए तो सब, अ, मतलब ये जो, अ, इनके डोर होते थे, जैसे काली माता गॉडेस है, ठीक है, तो इनके दरवाजे सबके लिए खुले थे, इनको किसी के लिए यहाँ पर आइडेंटिफाई नहीं किया गया था कि ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य ही यहाँ पर आ सकते हैं, शूद्र नहीं आ सकते और विमेन नहीं आ सकती, इनके लिए सब बराबर थे। तो लोग इनकी तरफ जाने लगे और इनके जो डिवोटीज होंगे उनको तांत्रिक कहा जाएगा। एम आई क्लियर?
Am I clear? ठीक है, तो इनको क्या कहा जाएगा? तांत्रिक। Those who followed the tantric rejected the caste and the class within the ritual context. अब देखो ये कौन बनेंगे, जो कि जो कि सोसाइटी से रिजेक्ट कर दिए होते हैं, ठीक है। रिजेक्ट करने के बाद क्या होगा, वही लोग इसके फॉलोअर्स बनेंगे। Many of these ideas influence the Vaishnavism and Buddhism. अब यही लोग क्या करेंगे, यही लोग क्या बनेंगे, many of these ideas influence the Vaishnavism. इन्हीं से ही आइडिया निकलेगा वैष्णविज्म और बौद्धिज्म का, ठीक है। कि क्यों डिस्क्रिमिनेट, जब इस ऐसे ऐसे टेम्पल्स में जो गॉडेस का टेंपल है, आ, काली माता का, जब ऐसे टेम्पल्स में आ, किसी को किसी के साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा रहा है तो फिर बाकी के लोग क्यों करते हैं? यहीं से आइडिया निकलेगा शैविज्म का, बौद्धिज्म का, वीर शैव का, मतलब शैविज्म का, वैष्णविज्म का, ठीक है, और बौद्धिज्म का, जैनिज्म का। तो इनके लिए ना सभी लोग बराबर होते हैं, लोग इन्हीं की तरफ जाएंगे क्योंकि वहां पर उनके साथ भेदभाव नहीं किया जाता, और जहां पर लोगों को अच्छा लगेगा लोग वहीं जाएंगे। उस सोसाइटी का क्या फायदा जहां पर लोगों के साथ इतना ज्यादा भेदभाव किया जाता है, इतना ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है। क्लियर? चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट पर। तो poems of the prayer early Bhakti tradition, ठीक है। अब हम क्या करने वाले हैं, ये अर्ली भक्ति ट्रेडिशन में देखेंगे, ठीक है। तो ये भक्ति कहाँ से स्टार्ट होती है वो हमने कर लिया कि तमिलनाडु से अलवराज और नैनास, ये दो सेक्ट ऐसे थे, ये दो ब्रांचेस ऐसी थी भक्ति की, ठीक है, भक्ति मूवमेंट की, जहां से लोग इनके फॉलोअर्स बनेंगे। तो अलवराज लॉर्ड विष्णु को जो है वर्शिप करते हैं, लॉर्ड विष्णु के डिवोटीज हैं, और नैनास लॉर्ड शिवा के डिवोटीज हैं। अब लोग अपने अपने भगवानों को अपने अपने तरीके से वर्शिप करना स्टार्ट करेंगे। अब वो वर्शिप करने का तरीका क्या होता है वो यहां पर देखेंगे, ठीक है। भक्ति करने का तरीका क्या होगा कि the historian of the religion classified the Bhakti tradition into the two broad category. एक तो होगा शगुन, ठीक है, शगुन का मतलब, सगुन का मतलब होता है विद एट्रीब्यूट, मतलब मूर्ति पूजा के साथ में, ठीक है। शगुन का मतलब होता है आ, मूर्ति पूजा के साथ, विद एट्रीब्यूट, ठीक है। तो मैं यहां पर कर देती हूं मूर्ति के साथ, ठीक है। भगवान की मूर्ति बनाई, ठीक है, एक भगवान की मूर्ति बनाई, उसको आ, कहते हैं ना कि उसको मानना होता है कि ये भगवान है, हमारे सामने भगवान है, और हम प्रेयर करते हैं। मोस्टली ऐसा ही होता है जब हम टेम्पल जाते हैं, भगवान शिव की मूर्ति रखी है, भगवान विष्णु की है, राम जी की है, कृष्ण जी की है, हनुमान जी की है, कहीं पर भी जाते हैं तो हमारे सामने जब मूर्ति होती है तो हमें ऐसा लगता है कि सामने भगवान बैठे और हमारी प्रेयर को सुन रहे हैं। होता है ना सर? जाते हो कि नहीं, करते हो कि नहीं प्रेयर? टेम्पल जाते हो ना? बताना जरा कि कौन से टेम्पल जाते हो, ठीक है, और कौन से गॉडेस को आप, गॉड या गॉडेस के आप डिवोटीज हैं, ठीक है। तो विद एट्रीब्यूट का मतलब होता है मूर्ति पूजा के साथ, और दूसरा होता है निर्गुण। निर्गुण का मतलब होता है विदाउट एट्रीब्यूट, जस्ट इसमें भगवान को फील किया जाता है, जैसे मेडिटेशन करके ये कहते हैं कि भगवान का कोई आकार नहीं होता, सिर्फ उनका ध्यान किया जाता है, ठीक है। उनको एक एक ज्वाला दिखाई देती है, बस उसी को ही मेडिटेट किया जाता है कि ये जो अग्नि है, ये ज्वाला है, यही क्या है, एक दीपक सा है, यही क्या है, भगवान है, ठीक है। तो भगवान को फील किया जा सकता है, ना कि उसका कोई आकार होता है। तो दो गुण, दो तरह की भक्ति हमने देखी ना, एक तो मूर्ति पूजा के साथ, एक तो मूर्ति के साथ में, एक बिना मूर्तियों के साथ में। तो Shagun include the tradition that focus on the worship the specific deities such as the Shiva, Vishnu and his avatar. अब इसमें शगुन में क्या होता है कि भगवान विष्णु, भगवान शिव या फिर भगवान विष्णु के या शिव के जो वो क्या है, अवतार हैं, ठीक है, अवतार हैं, तो इनको क्या बोला जाता है, इनकारनेशन। जैसे लॉर्ड विष्णु की अगर हम बात करें तो लॉर्ड विष्णु के लॉर्ड कृष्णा है, ठीक है, लॉर्ड कृष्णा है, उसके बाद भगवान राम है, राइट, और लॉर्ड शिवा के जितने भी अवतार हैं, तो उन अवतारों की भी और लॉर्ड शिवा और लॉर्ड विष्णु की मूर्तियों को बनाकर भी उनको वर्शिप किया करेंगे। तो ये किस में आता है, ये सारा का सारा ये आता है हमारे शगुन में, ठीक है। And form of the goddess, god and goddess. Nirgun Bhakti on the other hand would worship the abstract form of God. Abstract form का मतलब होता है जो दिखाई नहीं देता, ठीक है, ना उसका कोई रंग होता है, ना रूप होता है, ना उसका कोई आकार शेप होती है, तो जस्ट उसको फील किया जा सकता है। जैसे हैप्पीनेस होता है, सैडनेस होता है। अब किसी के, किसी को देख करके हम लोग क्या अंदाजा लगा सकते हैं, वो बहुत खुश है, वो बहुत हंस रहा है, हंस रहा है। अब वो हंसी का कोई आकार होता है, ये दिख रहा है कि बहुत बहुत खुश है, बहुत हंस रहा है, लेकिन उस हैप्पीनेस का क्या कोई कलर होता है, वो कैसी दिखती है, स्क्वायर है, स्फेयर है, रेक्टेंगल है, ट्रायंगल है, किस शेप की है, नहीं पता। तो कहने का मतलब निर्गुण में भगवान एक एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म में उसको, उनको अपनी डिवोशन दी जाती है, तो उसमें मूर्ति पूजा का खंडन किया गया है, ठीक है, उसमें मूर्ति पूजा को नहीं मानते हैं। तो Alvars and Nayanars of the Tamil Nadu, ठीक है, तो ये दोनों ही कहाँ पर होते हैं, तमिलनाडु में होते हैं। During the sixth century some of the Bhakti movement were led by the Alvars. कब की बात कही है बच्चे, सिक्स सिक्स सेंचुरी की बात की गई है, ठीक है। तो सिक्स सेंचुरी में आ, एक मूवमेंट चलता है साउथ इंडिया में, ठीक है, movement were led by the, तो एक मूवमेंट चलाया जाता है किसके द्वारा, अलवराज और नैनाज के। तो ये दोनों ही जो भक्त हैं, फॉलोअर्स हैं, ठीक है, लॉर्ड शिवा के, लॉर्ड विष्णु के, ये एक ऐसा आंदोलन चलाएंगे जो लोगों को अपने साथ लेकर चलेंगे। और मैंने कहा ना कि वही लोग इनके साथ में आएंगे, वही लोग इनके फॉलोअर्स बनेंगे जो प्रॉब्लम को फेस कर रहे थे, जिनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, ठीक है ना। तो कहते हैं ना, आपने एक, एक इंग्लिश में फ्रेज भी सुनी होगी कि only the person knows where the shoes pinches, है ना, कि एक वही जानता है जिसको दर्द हो रहा है कि उसका शू कहाँ बाइट कर रहा है, है ना, शू कहाँ काट रहा है, उसका जूता कहाँ काट रहा है, उसी को पता है, किसी दूसरे पर्सन को थोड़ी ना पता है कि कहाँ उसका जू-, जूता काट रहा है या कहाँ उसको पेन हो रहा है। कहने का मतलब ये वही लोग इनके फॉलोअर्स बनेंगे जिनको प्रॉब्लम हो रही थी, ठीक है।
तो Alvaras those who were immense the devotion of the Vishnu, the meaning of the Lord Nayanar, those who were devotees of Shiva, they travelled from, ये क्या करेंगे, ये अपने अपने भगवानों को, लॉर्ड शिवा को, लॉर्ड विष्णु को वर्शिप कराने के लिए या उनकी गाथाएँ सुनाते थे लोगों को कि किस तरह से भगवान विष्णु और भगवान शिव हमारे साथ होते हैं। तो आपकी एक पुकार सुन करके, एक प्रार्थना सुन करके अगर आप सच्चे मन से करते हो तो ज़रूर आपकी प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे। तो इस तरह की बातें लोगों को बताएँगे और यही बातें लोगों को अट्रैक्ट करेंगी, यही बातें लोगों को उनकी तरफ खींच कर लेकर आएगी, ठीक है, कि हाँ ये भगवान के बारे में इतना जानते हैं और वाकई में ऐसा हो रहा था कि जब हम सच्चे दिल से कोई प्रेयर करते हैं भगवान से तो वो वाकई में पूरी होती है, है ना। तो the meaning of the word Nayanars is those who were devotees of Shiva. They traveled to one place to uh, another, singing the hymns in the Tamil in the praise of their God. तो ये अपनी अपनी लोकल भाषा में लोगों को पोम्स के थ्रू, मतलब प्रार्थनाएँ कैसे की जाती है, भजन कीर्तन कैसे होते हैं, जब हम भजन कीर्तन करते हैं, भजन गाते हैं या प्रेयर अपने स्कूल में करते हैं, तो उनकी जो अपनी लोकल लैंग्वेज थी, ठीक है, तमिल में वो लोग बोलते थे, तो तमिल में ही लोगों को भजन वगैरह सुना सुना करके और भगवान की गाथाएँ उनको सुनाते थे तमिल भाषा में, तो लोग उनको सुनते थे, सुन सुन करके लोगों को समझ में आता था और धीरे धीरे लोगों की भक्ति जो है धीरे धीरे उनके अंदर आने लगी और इस तरह से वो उनके फॉलोवर्स बन जाते हैं। Attitude towards the caste. According to some historian, the Alvaras and Nainar started the movement protest against the caste system. ठीक है, तो हमारे हिस्टोरियन के अकॉर्डिंग क्या बोला बोला गया है कि ये जो दो थे, अलवराज और नैनार जो थे, जिन्होंने भक्ति मूवमेंट को लीड किया था, तो ये क्या थे, they protest, they of protest of against the caste system. तो ये कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट इनका प्रोटेस्ट था। इनका विरोध किस पे था? जो कास्ट सिस्टम के अकॉर्डिंग इन उनके साथ में डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था। तो क्यों किया जाता है, ये क्वेश्चन था उनका। क्यों हो तो वो भी इंसान, ठीक है, थे तो वो भी इंसान, ब्राह्मण भी इंसान है तो एक शूद्र भी इंसान है। ब्राह्मण का अगर ब्लड रेड है तो शूद्र का कलर भी रेड है। कहने का मतलब, क्या भगवान ने जब दुनिया में इस मनुष्य को उतारा था तो क्या उसकी जाति कास्ट वगैरह उसके माथे पर लिखकर भेजा था? नहीं ना। यही क्वेश्चन करेंगे सोसाइटी से। तो ये उनका एक ऐसा प्रोटेस्ट होगा जो कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट होगा। And the Brahman and and the Brahmanas and the attempt to reform the system. और ये बोलेंगे कि ये सिस्टम रिफॉर्म होना चाहिए और इन्होंने इसको रिफॉर्म भी किया, सुधार भी किया। अगर ये इस तरह का कोई स्टेप आउट नहीं करते, स्टेप नहीं उठाते, तो शायद अभी हमें बहुत टाइम लगता उन चीजों को अचीव करने में। तो the devotees came from the different social. अब ये जो इनके डिवोटीज होंगे, अलवराज नैनार जो होंगे, इनके डिवोटीज होंगे, जो भी भगवान विष्णु और शिव को मानते हैं, ये जो होंगे ये सोशल बैकग्राउंड से होंगे, सच ऐसा। ये कहाँ कहाँ से इनके वो फॉलोवर्स बनते हैं, कौन कौन बनते हैं, जैसे आर्टिशियंस होंगे, ठीक है, आर्टिशियन होंगे, कल्टिवेटर्स होंगे, even form of even form of the caste they were considered the untouchables.
वो लोग भी यहाँ पर फॉलोवर्स बनेंगे या डिवोटीज बनेंगे जिनको अनटचेबल्स कहा जाता था, जो जो बिल्कुल अस्पृश्य जाति थी, जिनको कहते हैं ना कि छूने मात्र से वो अपने आप को अपवित्र समझते थे, तो वो लोग इनके डिवोटीज बनेंगे, ठीक है। तो अब देखो धीरे धीरे कास्टिज्म को रिमूव किया जा रहा है, रिफॉर्म हो रहा है, है ना। तो विमेन डिवोटीज, अब जो शूद्रों के साथ में, यहाँ तो ठीक है, यहाँ तक की कहानी तो समझ में आ गई कि शूद्रों की एंट्री हो गई, शूद्र फॉलोवर्स बनने, एंड व्हाट अबाउट विमेन। अब बात करते हैं विमेन की। तो वुमेन को जो टेम्पल्स में एंट्री नहीं दी जाती थी, उनको बहुत ही एक मतलब असाइड कर दिया गया था। तो वुमेन डिवोटी में one of the striking features of this tradition was the presence of women, ठीक है। For example there was a sant poet called Andal. Female के बारे में, विमेन्स के बारे में समझा जाता था कि वो क्या करेंगे भक्ति करके, उनकी भक्ति यही है कि वो घर का अपना, अपने घर की देखभाल करे, बच्चों को संभाले, ठीक है, और घर के कामकाज करे, घरेलू कामकाज में बस इतने तक ही उनकी भक्ति सीमित थी, बस यही उनकी भक्ति है, यही उनका काम है, यही उनका संसार है, बाकी सब कुछ ऐसा कुछ नहीं है। तो उनको ना रिस्ट्रिक्ट कर रखा था। अब उनके लिए आगे कौन करेगा, उनको उनको लीड कौन करेगा? अब लीड जो है वो कौन करेगी? उनकी एक पोएट संत हैं जिनका नाम है अंडाल, अब वुमेन ऑफ अलवराज, ठीक है। अलवराज कौन? लॉर्ड विष्णु की डिवोटीज, ठीक है। ये लॉर्ड विष्णु की डिवोटी थी, ठीक है। देखो ए से अंडाल, ए से अलवराज, तो ध्यान रखना कि कभी क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि बताओ अंडाल जो एक वुमेन थी, पोएट, ये जो थी संत पोएट थी, वो कौन से सेक्ट से थी, मतलब कौन से उससे ब्रांच से थी, तो आपका नाम आएगा, आपका आंसर हो जाएगा अलवराज, ठीक है। और अलवराज कौन होते हैं? लॉर्ड विष्णु के डिवोटीज होते हैं, ठीक है। तो her composition were sung and the sung even today, तो उनकी कंपोजिशन आज तक भी साउथ के टेम्पल्स में सिंग की जाती है, उनकी लिखी हुई कविताएं, उनकी लिखे हुए भजन, ठीक है, उनकी लिखी हुई जो भी वा, वाणी वगैरह थी, तो आज भी साउथ के टेम्पल में उसको गाया जाता है। अनदर वुमेन, एक और वुमेन थी जिसका नाम था करियक्कल अम्मैयर, ठीक है, डिवोटी ऑफ द शिवा। तो ये नैनार की डिवोटी फॉलोअर्स थी, ठीक है। तो ये लॉर्ड शिवा को वर्शिप किया करती थी, अडॉप्टेड द पाथ। तो इन, इसने एक ऐसा पाथ, एक ऐसा रास्ता अपनाया जो कि extreme exorcism to attain her goal. इसने बहुत तपस्या की, ठीक है, भगवान विष्णु को पाने के लिए इसे बहुत तपस्या करी और वो ऐसी एक महान तपस्विनी बन जाती है, एक महान ऐसी संत बन जाती है कि लोग दूर दूर से इनके दर्शन करने के लिए आया करते थे, खासकर कि महिलाएं, क्योंकि ये एक ऐसी पहली नैनास के आ, उसमें ब्रांच में से एक ऐसी पहली महिला बनी थी जो कि इस रूल को ब्रेक किया कि महिलाएं भक्ति नहीं कर सकती है घर में ही रह करके और उनको अपने घर के काम करने होते हैं। तो ये आगे आएंगी और इस तरीके से अंडाल और करिकल अम्मैयर ये दोनों ही विमेन के इस इस थॉट प्रोसेस को जो सोसाइटी में फैला हुआ था उसको चेंज करेंगे, उसको रिफॉर्म करेंगे, ठीक है। So her composition were preserve with the Nayanars tradition, those women renounce their social obligation but did not become the nun.
इन्होंने कहा घर में रहकर भी विमेन भक्ति कर सकती हैं, घर के काम काज से भी अपने बच्चों को देखभाल करना, ठीक है, घरेलू काम काज करना, इनके अलावा घर में रहकर भी विमेन भक्ति कर सकती हैं। उनको बाहर जाने की आवश्यकता नहीं है, उन-, वो बाहर जाकर किसी आश्रम में जाकर के और वो साधु साध्वी बन जाएं, ठीक है, अपने घर बार को छोड़ करके और साध्वी बन जाएं, तो ये भी पॉसिबल नहीं था क्योंकि, अ, बच्चे भी थे, उनके घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी थी, ठीक है। तो कहने का मतलब ये कि घरेलू काम के साथ साथ में वो भी भक्ति कर सकती है। तो वो घरेलू होने के साथ साथ में उनको जो भक्ति का रास्ता दिखाया वो इन्होंने दिखाया कि अपना घर छोड़ने की जरूरत नहीं है, तुम घर में रहकर भी भक्ति कर सकती हो। घर में रहकर फ्री टाइम होता है, जैसे आपने देखा होगा कभी ये नवरात्रि आते हैं तो जब दोपहर का टाइम होता है तो लेडीज़ क्या करती हैं, इकट्ठा हो करके टेम्पल में अपना थोड़ा बहुत देर अपना भजन वजन कर लेती हैं, भगवान का नाम ले लेती हैं, है ना। तो घर भी देखा और इधर भगवान की भक्ति भी कर रही हैं, ठीक है। Next, relation with the state. तो the Chola rulers support that the Bhakti tradition and the built temple. अब देखो, अ, इनको वर्शिप करने के लिए, लॉर्ड शिवा लॉर्ड विष्णु को वर्शिप करने के लिए धीरे धीरे टेम्पल्स की, अ, जो है वो नीड होने लगी। लोग कहाँ पर जाएंगे, टेम्पल जाएंगे, टेम्पल जा करके वो अपने भगवान को उन मूर्तियों में देखेंगे, ठीक है, वहाँ पर प्रेयर करेंगे, वहाँ पर एक दूसरे से मतलब एक दूसरे से धर्म की बातें करेंगे, अपने सुख दुख की बातें करेंगे, राइट। तो कहने का मतलब relation with the state, the Chola ruler supported the Bhakti tradition. अभी जो रूलर्स होते थे ना, ये भी, इन्होंने भी भक्ति को बढ़ाने के लिए, दूर दूर तक फैलाने के लिए काफी अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। जैसे कि उन्होंने बहुत बड़े बड़े टेम्पल्स बनवाए, टेम्पल में लॉर्ड शिवा लॉर्ड विष्णु की मूर्तियां रखी, लोग दूर दूर से टेम्पल में आते थे उनके दर्शन करने के लिए, भगवान के, ठीक है, उनको वर्शिप करने के लिए। तो एक तरह से दूर दूर से लोग आएंगे तो दूर दूर तक भक्ति फैलेगी ना, तो इनका भी अपना एक कंट्रीब्यूशन था। And built the temple Shiva and Vishnu, some of the magnificent temple such as the temple in the, uh, Chidambaram, Thanja, Chidambaram Thanjavur. तो चिदम्बरम टेम्पल कहाँ पर है? ये साउथ के थंजावुर में है, ठीक है। And right, and the Gangaikonda Cholapuram were the constructed under the patronage. ये इतने बड़े बड़े टेम्पल जो हैं वो कंस्ट्रक्ट करवाए किसने? चोला रूलर्स ने। क्लियर? द चोला रूलर्स। अच्छा, कई बार वैसे क्वेश्चन नहीं आता लेकिन फिर भी बता दूं, ये जो नटराज की मूर्ति है ना, ठीक है, नटराज की मूर्ति है, सबसे पहले ये चोला रूलर्स ने ही बनवाई थी। क्लियर? तो चोला रूलर्स ने ही सबसे पहले ये, अ, नटराज की मूर्ति बनाई थी। ही the Chola ruler build the temple often to claim divine support and proclaim their own power and status. अब देखो, चाहे ठीक है इन्होंने बड़े-बड़े टेम्पल बनाए, लेकिन इनका कहते हैं इनका खुद का भी अपना इसमें फायदा होता था, बेनिफिट होता। वो क्या कि कोई भी राजा होता था वो बड़े-बड़े सुंदर सुंदर टेम्पल बनाता था, जितना बड़ा, जितना ब्यूटीफुल, जितना डेकोरेटेड टेम्पल बनवाएगा, उससे विजिटर्स के मन में, दिमाग में ये ख्याल आएगा कि भाई जिस राजा ने बनवाया उसके पास पावर कितनी होगी, तो उससे उसकी पावर का अंदाजा लग जाता था, कितना पैसा होगा इसके पास, कितना, अ, जो है पावर होगी इसके पास में, और कितना बड़ा राजा है जिसके पास इतना सारा इतनी सारी धन दौलत है, पावर है, उसी के हिसाब से तो उन्होंने टेम्पल बनाया ना। और कितने, कितनी लैंड होगी, कितना एरिया होगा जिसकी वजह से इसने, अ, टेम्पल को कंस्ट्रक्ट वाले ने इतनी सारी लैंड ग्रांट कर दी। तो कहने का मतलब उनकी पावर का अंदाजा लग जाया करता था। तो proclaim their own power and the status and adore those temple who, uh, with stone and metal sculpture to present the vision of the popular sant, ठीक है। और साथ साथ में जो भी इनके, अ, जैसे डिवोटीज होते थे, जैसे मान लीजिए कोई भी चोला रूलर हो गया तो वो लॉर्ड शिवा का बहुत बड़ा डिवोटी है, तो वो क्या करता था, मंदिर के आगे जो एंट्रेंस गेट होता है ना, तो अपनी बड़ी सी स्टेचू, अ, बनवा देता था कि देखो ये बहुत बड़े, अ, संत महात्मा थे और इतने बड़े भक्त थे शिव के, ठीक है। तो कई बार ऐसा भी होता था कि बड़े-बड़े संत, संत होते थे तो वो किसी भी भगवान के बहुत बड़े-बड़े भक्त होते थे, तो उन संतों की भी मूर्तियां बनवा करके और वहां पर रख देते थे। आपने देखा होगा ना कभी अपने आसपास में, या अपने आप अगर, अ, अ, विलेज एरिया से बिलोंग करते हैं तो विलेज में आपके कोई ना कोई बाबा रहा होगा जिसे कुछ ना कुछ चमत्कार किया होगा, तो लोग क्या करते हैं, उन्हीं को मानने लगते हैं, उनकी मूर्ति बना करके टेम्पल में उन्हीं को वर्शिप करते हैं। बात सही कह रही हूँ ना? कौन सा है आपके ऐसा आपने अपने आसपास देखा होगा तो कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए, तो I think ये था हमारा, ठीक है, आज का सबसे बड़ा जो हमारा सरप्राइज है, ठीक है, वो क्या है कि देखो जैसे इस तरह के जो चैप्टर्स हैं, इस तरह के जो चैप्टर्स हैं वो धीरे-धीरे आपको समझ में आने लगेंगे, ठीक है। अब समझ में आएंगे तभी जाकर आप क्वेश्चन के आंसर्स दे सकते हैं, ठीक है। अब देखो चाहे वो बोर्ड एग्जाम है चाहे वो आपका सीयूईटी एग्जाम है, दोनों में ही आपको अच्छे मार्क्स लेकर आने हैं, ठीक है। खास करके मैं बात करूं कि बोर्ड एग्जाम की, क्योंकि बोर्ड एग्जाम आपका सेकेंडरी एग्जाम है, 70% तो सिलेबस आपका यहीं से हो जाना है। एनसीईआरटी जब आप पढ़ोगे तो सीयूईटी का 70% आपका यही सिलेबस कवर हो जाना है, 70-80%, ठीक है। बाकी बचा थोड़ा सा वो हम सीयूईटी में कर लेंगे जब एग्जाम आएगा। तो आपको क्या करना है, अगर आपका सपना है अपने स्कूल में टॉप करने का, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट टॉपर बनने का, स्टेट टॉपर बनने का, तो कहीं ना कहीं इसके लिए आपकी जो मेहनत है वो कहते हैं ना कि जितना गुड़ डालोगे उतना मेहनत, तो जितनी आप मेहनत करोगे उतना ही आपका रिजल्ट अच्छा आएगा। अगर आपका सपना है स्टेट टॉपर बनने का, स्कूल में टॉप बनने का, तो उसके लिए आपको मेहनत भी करनी पड़ेगी उस हिसाब से, ठीक है। मेहनत कैसे कि हर कंसेप्ट पर आपकी पकड़ होनी चाहिए, ठीक है, हर कंसेप्ट को बहुत अच्छे से क्लियर करना है। क्लियर करने के बाद फिर उसमें आपको, अ, जो है रिवीजन करनी है कि आपने आज ये टॉपिक समझ लिया, उसके बाद आप रिवीजन करते हो, ठीक है। आज नहीं तो 2 दिन बाद करोगे, 10 दिन बाद करोगे, एग्जाम आने पर करोगे, रिवीजन करोगे ना। फिर उसके बाद आप मॉक टेस्ट लगाओगे, ठीक है, मॉक टेस्ट लगाओगे, प्रैक्टिस सेट लगाओगे, सैंपल पेपर लगाओगे, बहुत सारे प्रैक्टिस करोगे ना। तो ये तीनों चीजें जो आपकी कंसेप्ट क्लियरेंस है और आपके जो रिवीजन है और जो आपकी पीडीएफ, ये जो मॉक टेस्ट है, ये सब कुछ है, ये आपको दिया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ कितने का? ये सिर्फ और सिर्फ आपको है 2549 का, ठीक है, 2549। अभी पहले 2999 का था, लेकिन इस पर आपको 17% का डिस्काउंट मिल सकता है जब आप कूपन कोड यूज करेंगे। कौन सा कूपन कोड यूज करेंगे आप? Y489, ठीक है, कूपन कोड यूज करेंगे Y489। तो ये कूपन कोड यूज करना है और आपको इस पर भी मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। बोर्ड एग्जाम में टॉप करोगे, इसके लिए आपको क्या है, थोड़े से पैसे खर्च करने पड़ेंगे। और ये कितने हैं आपके? 2549। तो यार इतने में तो आप अपनी ड्रेस लेने जाते हो ना, तो उसमें भी खर्च कर देते हो। हो सकता है इससे भी महंगी आपकी ड्रेस हो, इससे महंगी आपकी शर्ट हो, या फिर जो भी आप वेयर करते हो, तो हो सकता है इससे भी कॉस्टली हो। और ये तो आप अपने करियर पे खर्च कर रहे हैं, किसी और पे नहीं कर रहे हो, मम्मी पापा पे नहीं, दोस्त पे नहीं, रिलेटिव्स पे नहीं, टीचर्स पे नहीं, ये तो आप अपने पे खर्च कर रहे हो ना। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले हमें जाना है कहाँ पर, इसके लिए, इसको परचेज करने के लिए। तो परचेज करने से पहले जो भी बच्चे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कमेंट पे जरूर बताइएगा जो भी मैंने आपसे पूछा है, शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हो कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। कोई भी अगर क्वेरी होती है तो वो भी कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, सीधा जाना है आपको अड्डा 24/7 की मोबाइल ऐप अगर डाउनलोड नहीं किए तो फटाफट से कर लेंगे, या गूगल पर डायरेक्ट जाकर टाइप कर सकते हो। फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ पर आएगा आपका ऑल कोर्सेज, ठीक है। तो जैसे आप ऑल कोर्सेज पे क्लिक करोगे, यहाँ पर आएगा स्कूल के ट्वेल्व, ठीक है, यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर सीबीएसई बोर्ड क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आर्ट्स के हो, कॉमर्स के हो, साइंस के हो, बस आपको एक कूपन कोड लगाना है, मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये देखिए आपने बाय नाउ पे क्लिक किया, जैसे आपने बाय नाउ पे क्लिक किया वैसे ही आपका Y489 ये कूपन कोड आपको लगा देना, यहाँ पर टाइप कर देना, अप्लाई कर देना। अब ये देखिए 2489 का ये आपका कोर्स रह गया है। जल्दी कीजिए, जितनी जल्दी आप इसमें एनरोल करेंगे उतना जल्दी हम अपने सिलेबस को ख़त्म करेंगे। सिलेबस ख़त्म करने के बाद रिवीजन की तरफ बढ़ेंगे। जितनी अच्छी रिवीजन होगी उतने अच्छी हमारी जो है वो मार्क्स आने की पूरी पूरी उम्मीद रहेगी, ठीक है। तो काफ़ी सारे बच्चे इसमें एनरोल कर चुके हैं। देखो यहाँ पर अगर तुम पैसों को देखोगे तो फिर जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ पाओगे, क्योंकि कदम कदम पर आपको आगे बढ़ने के लिए कुछ ना कुछ तो रिस्क उठाना पड़ेगा, ठीक है। और ये तो आपके कहते हैं ना कि बोर्ड एग्जाम में अगर तुम बहुत अच्छा स्कोर्स कर सकते हो तो 70% आपका सीयूईटी का भी तो कोर्स कंप्लीट हो रहा है ना। उसके बाद आप सीयूईटी के स्कोर के बेस पर आप अपने ड्रीम यूनिवर्सिटी के टॉप कॉलेज में आप जो है एडमिशन पा सकते हैं। तो इससे आपको डबल फायदा हुआ कि नहीं? तो जल्दी से जाइए बच्चे और इसमें एनरोल कीजिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.